हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप लोग काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं cbse term 1 के रिजल्ट को लेकर एंड टर्म 2 एग्जामिनेशन को लेकर। जितने भी कंफ्यूजन आप सभी के मन में है, आज के इस वीडियो को देखने के बाद एक भी कंफ्यूजन आपके मन में नहीं बचेगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी ध्यान से देखिएगा आप लोग, ठीक है ना। टर्म 1 एग्जामिनेशन को लेकर आप सभी के मन में दो कंफ्यूजन होगा। सबसे पहला होगा कि सर रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा ये, और दूसरा अगर आएगा तो फिर कब तक आएगा। पहला कंफ्यूजन आप सभी के मन में यही है। इन दोनों ही बातों को क्लियर करेंगे। और टर्म 2 एग्जामिनेशन को लेकर तीन चार कंफ्यूजन आपके मन में होगा। कौन कौन सी है सबसे पहले हम फाइंड आउट कर लेते हैं। पहला कि एग्जामिनेशन कैंसिल तो नहीं हो जाएगा, क्योंकि कोविड की सिचुएशन जिस तरीके से है, क्या एग्जामिनेशन कैंसिल होगा? और अगर एग्जामिनेशन कैंसिल नहीं होता है तो एग्जामिनेशन ऑफलाइन होंगे या फिर ऑनलाइन होंगे, क्योंकि अभी तक तो सीबीएसई ने कहा है कि एग्जामिनेशन को हम ऑफलाइन ही कंडक्ट करेंगे। तो क्या एग्जामिनेशन ऑनलाइन कंडक्ट हो सकती है किसी भी कीमत पे, ये जानेंगे। और अगला है कि एग्जामिनेशन जो है वो कब तक कंडक्ट होगी, ठीक है, कब तक एग्जामिनेशन कंडक्ट की जाएगी, क्या मार्च में पॉसिबल है या फिर अप्रैल में होगी, कब तक एग्जामिनेशन होगी, इन सभी सवालों का जवाब मैं देने वाला हूं। तो उससे पहले आप सभी से एक प्यारा सा रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, क्योंकि सीबीएसई से रिलेटेड पल पल की अपडेट सबसे पहले आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है। सबसे पहले हम बात करते हैं टर्म 2 एग्जामिनेशन से रिलेटेड, ठीक है ना। टर्म 2 एग्जामिनेशन को लेकर आपके मन में पहला कंफ्यूजन यह है कि क्या सर एग्जामिनेशन कैंसिल होगा। तो मैं आपको बता दूं कि आप सभी की एग्जामिनेशन बिल्कुल भी कैंसिल नहीं होगी और आपको इस बारे में बिल्कुल भी सोचना ही नहीं चाहिए कि एग्जामिनेशन कैंसिल होगी, क्योंकि अगर आप कैंसिल एग्जामिनेशन को लेकर सोचते हैं कि टर्म 2 कैंसिल होगी तो फाइनली आप ये सोचना चाहते हैं कि टर्म 1 एग्जामिनेशन जो आप सभी का है उसी के बेस पे आप सभी की फाइनल मेरिट बने। और आपको पता है कि टर्म 1 का एग्जामिनेशन काफ़ी ज़्यादा लोगों का खराब हुआ है, ठीक है। तो अगर आप सोचते हैं कि टर्म 2 एग्जामिनेशन कैंसिल हो तो टर्म 1 के बेस पे आपको मार्क्स मिलेंगे, और टर्म 1 में आपके मार्क्स खराब हुए हैं जिसके कारण आपके फाइनल बोर्ड में मार्क्स खराब हो जाएंगे। तो आप बिल्कुल भी मत सोचिए कि आपके एग्जामिनेशन कैंसिल होंगे। तो कौन कौन सोचते हैं कि एग्जामिनेशन हो, लेकिन अगर एग्जामिनेशन हो तो दो बातें यहाँ पे आती है कि सर एग्जामिनेशन ऑफलाइन होगा या फिर ऑनलाइन होगा, क्योंकि अब तक सीबीएसई ने कहा कि एग्जामिनेशन हम ऑफलाइन ही कंडक्ट करेंगे। तो क्या कुछ ही कुछ वजह से क्या हमारे एग्जामिनेशन ऑनलाइन हो सकते हैं, क्योंकि कोविड की सिचुएशन भी है, अगर सीबीएसई चाहे तो एग्जामिनेशन को ऑनलाइन कंडक्ट कर सके, ठीक है। तो देखिए इसके लिए हम लोग ट्विटर पे प्रोटेस्ट करेंगे। आपको बस इतना करना है कि मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखिएगा कि क्या एग्जामिनेशन ऑनलाइन होनी चाहिए या फिर ऑफलाइन होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि अगर पढ़ाई ऑनलाइन हो रही है तो एग्जामिनेशन भी ऑनलाइन होनी चाहिए, और अगर इस कारण से एग्जामिनेशन ऑफलाइन लेती है तो काफ़ी ज़्यादा घातक साबित हो सकता है, क्योंकि कोविड की सिचुएशन काफ़ी अधिक है।
और तीसरा बात कि क्या एग्जामिनेशन अभी पॉसिबल है, तो मैं आपको बता दूं कि एग्जामिनेशन आप सभी के मार्च में भी पॉसिबल नहीं है। एग्जामिनेशन आप सभी की अप्रैल में होगी, ठीक है, कम से कम अप्रैल होगा ही होगा, क्योंकि दिसंबर में तो आप सभी की एग्जामिनेशन ही खत्म हुई है टर्म वन का एग्जामिनेशन, और कम से कम तीन महीने तो समय मिलेगा ही ना भाई। कम से कम तीन महीने समय नहीं मिलेगा तो आप टर्म टू के लिए कैसे अच्छे से प्रिपेयर कर पाओगे? सीबीएसई भी इस बात को समझ रही है इसलिए, है ना। तो ऐसे में आप सभी की एग्जामिनेशन अप्रैल में ही संभव है। दूसरा बात आता है, नेक्स्ट बात आप सभी के सामने ये है कि टर्म वन का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो देखिए टर्म वन के रिजल्ट को लेकर आ, आप देख सकते हैं इसके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल, तो देख सकते हैं यहाँ पे डिजी लॉकर ने क्या कुछ कहा था। अब डिजी लॉकर की बात को इतना वैल्यू हम क्यों दे रहे हैं, इसके पीछे एक वजह है, क्योंकि ये गवर्नमेंट वेबसाइट है, इनका एक एप्लीकेशन भी आता है। और यहाँ पे देख सकते हैं डिजी लॉकर का ट्विटर पे ब्लू टिक है, ठीक है। और अगला बात आता है कि अगर आपका मार्कशीट कभी खो गया ना तो आप डिजी लॉकर से डाउनलोड कर पाएंगे अपने ओरिजिनल मार्कशीट को, और यहाँ पे साइंड किया होता है डिजी लॉकर के जो हेड होते हैं उनका, ठीक है ना। और इन दोनों की वैल्यू एकदम सेम होती है। आपकी ओरिजिनल मार्कशीट से जितना काम हो पाएगा ना उतना ही काम आपके डिजी लॉकर के मार्कशीट से भी हो जाएगी। और इन्होंने कहा था कि साइन अप करके आप डिजी लॉकर पे रख लो आप सभी के मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक्सेस करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने कहा था कि रिजल्ट बहुत ही जल्द आने वाली है, लेकिन अभी तक आप देख सकते हैं दो दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आई है और ना तो सीबीएसई की तरफ से कोई भी इसको लेकर कंफर्मेशन है। हालांकि ये बात तो बिल्कुल सच है कि रिजल्ट आने, जिस दिन रिजल्ट आपका आना होता है उसके चार से पाँच घंटे पहले आप सभी को कंफर्मेशन दी जाती है। ऐसे में दोस्तों आप सभी की रिजल्ट अब फरवरी के फर्स्ट वीक में ही जारी की जाएगी, ठीक है। फरवरी फर्स्ट वीक में पाँच फरवरी तक आप सभी के रिजल्ट आप सभी को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो पाँच फरवरी तक आप सभी को वेट करना पड़ेगा टर्म वन रिजल्ट को लेकर, लेकिन इसके लिए आप लोग बिल्कुल भी टेंशन ना लें। आप लोग टर्म टू एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते रहें, क्योंकि एग्जामिनेशन आप सभी की होगी, ये बातें सच है, लेकिन हम लोग ऑनलाइन को लेकर भी प्रोटेस्ट करेंगे, ठीक है। सो आप लोग सभी भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में आप लोग एक बात जरूर लिखिएगा कि क्या एग्जामिनेशन ऑनलाइन होनी चाहिए। मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जितने भी इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।